नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं Aadesh Puri. राज्य की सबसे बड़ी परीक्षा लेने वाली आयोग, भर्ती आयोग bpsc के द्वारा दो सदस्यीय टीम दिल्ली जाती है UPSC में कार्यप्रणाली को सीखने के लिए। और bpsc के द्वारा एक ऐसा काम भी किया जाता है जो कि शायद से अभी किसी आयोग के द्वारा नहीं किया जाता है। असिस्टेंट इंजीनियर का एग्जामिनेशन हुआ, पीटी परीक्षा पटना के तीन सेंटरों पे हुआ और पहली बार कैंडिडेट को थंब इंप्रेशन की जगह आंखों की पुतली का उसमें लिया गया निशान और उसके आधार पर परीक्षा में एंट्री दी गई। यानी कि जीरो टॉलरेंस की नीति कि कोई किसी भी तरह का गड़बड़ी जो है परीक्षा में ना हो पाए। लेकिन छात्रों का ये प्रश्न है कि ये आयोग में जा, UPSC में जाते हैं आयोग के लोग, लेकिन UPSC ही 2020 सिविल सेवा परीक्षा होने के बाद आ, WAITING LIST जारी करती है। 150 कैंडिडेट की WAITING LIST जारी किया जाता है UPSC के द्वारा। आप देख सकते हैं कि स्क्रीन पे आ रहा है कि दिया हुआ है कि UPSC के द्वारा जो है जनरल कैटेगरी से 75, ईडब्ल्यूएस से 14, ओबीसी से पचपन, एससी से 5 और एसटी से 1, यानी टोटल 150 WAITING LIST जारी किया गया है UPSC के द्वारा। अमूमन हर एक साल WAITING LIST जारी किया जाता है क्योंकि ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट होते हैं जो परीक्षा देते हैं, ऑलरेडी पहले से सिलेक्टेड रहते हैं और अच्छा रैंक नहीं आता है तो ज्वाइन नहीं करते हैं, जिसके कारण सीटें खाली न रह जाए। इसके लिए वैसे कैंडिडेट जो कि बॉर्डर लाइन पर जाकर जिनका रिजल्ट नहीं हो पाता है उन्हें सेवा में आने का मौका दिया जाए क्योंकि उनका सीट खाली ही रह जाता है। यही प्रोसेस, यही जो नियम है, इसको आधार बनाकर बालेंद्र कुमार जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, वो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग में गए और वहां उन्होंने इस बात को रखा कि UPSC जिस तरह WAITING LIST जारी रख करती है उस तरह bpsc के द्वारा क्यों नहीं जारी किया जाता है। bpsc को तलब किया गया, प्रश्न पूछा गया। bpsc अपना संकल्प 16 को दोहराती है जिसमें WAITING LIST के बारे में कोई प्रावधान नहीं दिया हुआ है, मना भी नहीं किया गया है उसमें। लेकिन जब पिछड़ा वर्ग आयोग के द्वारा ये कहा जाता है कि संकल्प 16 की आप बात कर रहे हैं, जबकि अन्य भी संकल्प है जिसका, जिसको भी bpsc के द्वारा पूरा नहीं किया जाता है, जैसे कि एक परीक्षा को एक साल के अंदर पूरा कर लेने का संकल्प bpsc ही करती है, लेकिन 2 से 3 साल लग जाते हैं। चौसठवीं को लेकर मामला है तो चौसठवीं में ही 3 साल लग गया पूरा होने में। और ऐसे में आ, पांच आदेश दिए जाते हैं राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के द्वारा, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण रहता है कि चौसठवीं bpsc परीक्षा का WAITING LIST 15 दिनों के अंदर में जारी किया जाए। 15 दिन निकल गया, हमने जब सूचनाएं प्राप्त की तो कहा गया कि ये जनरल एडमिनिस्ट्रेशन लीगल डिपार्टमेंट को भेजे हुए है और वहां से लीगल एडवाइस मिलने के बाद इस पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। वही जो हमारे सूत्र हैं वो बताते हैं कि 4 अक्टूबर को सुनवाई का डेट रखा गया है। अगर bpsc WAITING LIST के बारे में कोई आपत्ति दर्ज करता है या देने में हिचकिचाहट प्रस्तुत करता है, नहीं देना चाहता है, तो अवमानना का भी मामला दर्ज हो सकता है bpsc पर। आपको हम बताएं कि बहुत सारे कैंडिडेट जिनका 513 है, 512 है, 511 है, जनरल कैटेगरी का जो भी और भी रिजर्वेशन में जो आते हैं, जिनका जो आता है वहां पर बताएं आपको कि वो लगातार हमें फोन कर रहे हैं। उनका साफ कहना है कि आयोग के द्वारा जो है वो जारी किया जाए WAITING LIST, ताकि हमारी जो सीटें हैं जो खाली रह जाएंगी, जिन पर हमारा दावा है, उनको भरा जाए। अब आप ही देखिए ना, ओम प्रकाश गुप्ता जो कि चौसठवीं bpsc में टॉप किए, उनका तीन सौ उनचालीस रैंक UPSC में आया है, आईपीएस मिलने का उनको संभावना है। उन्होंने साफ कहा कि मैं UPSC के अपना नौकरी को ज्वाइन करूंगा, आईपीएस की नौकरी को ज्वाइन करूंगा। तो आप ही सोचिए कि उनका ये सीट खाली रह जाएगा। इसके अलावा बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो चौसठवीं ही परीक्षा दिए थे, ऑलरेडी पहले से सेलेक्ट हैं, लेकिन उनको मनचाहा सर्विस नहीं मिला, जिसके कारण वो ज्वाइन नहीं करेंगे। आशंकाएं ये बताई जा रही है कि 20 से 25 प्रतिशत सीट चौसठवीं bpsc में खाली रह जाएगा, यानी कि चौदह सौ चौवन कैंडिडेट ज्वाइन का जो बहाली हुआ उसमें से 11 से 1200 ही लोग ज्वाइन करेंगे, बाकी दो ढाई सौ के आसपास खाली रह जाएगा। ऐसे में उन छात्रों के साथ ये नेचुरल जस्टिस नहीं हो पाएगा जो बॉर्डर लाइन पर रह गए और जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया, उनकी सीटें भी खाली रह जाएंगी और उनका मौका भी खत्म हो जाएगा। तो bpsc के द्वारा तो ये कहा जाता है कि अगली परीक्षाओं में हम जोड़ देते हैं, लेकिन अगली परीक्षा जो है काफ़ी लेट सेट होती है और ये सही नहीं है। जब उस बहाली को उस समय के लिए किया गया तो उसको पूरा किया जाए। ऐसा नहीं है कि उम्मीदवार कोई ज्वाइन करने को तैयार नहीं है। आप WAITING LIST जारी करें, बहुत सारे कैंडिडेट बैठे हुए हैं इसी आस में कि उनका ज्वाइनिंग होगा। तो bpsc के अधिकारी सीखने तो जाते हैं UPSC, लेकिन UPSC के द्वारा जो नियम कानून अपनाए जाते हैं, WAITING LIST दिया जाता है, जिसको लेकर एक संवैधानिक संस्था जो है आपको अल्टीमेटम तक दे चुकी है, उस पर कार्रवाई न होने से कैंडिडेट जो हैं वो काफी नाराज हैं और एक आशा भरी नजरों से देख रहे हैं bpsc के तरफ, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की तरफ, और उन्हें विश्वास है कि आयोग परिवर्तन अपने नियमों में करेगा, आयोग बड़े आयोगों से सीखने के लिए जा रहा है तो उसके नियम भी अपनाएगा और जल्द से जल्द WAITING LIST जारी करेगा, ताकि वैसे कैंडिडेट जिनका अंतिम मौका था, जिन्होंने कड़ी मेहनत की थी, जिनका एक नंबर से नहीं हो पाया, दो नंबर से नहीं हो पाया, या फिर कट ऑफ से ज्यादा नंबर होने के बावजूद भी उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया क्योंकि सीटें फुल हो गई थी, तो ऐसे में उन कैंडिडेट का जीवन बन सकता है, उनका सिविल सेवा में आने का सपना पूरा हो सकता है।
तो गुजारिश है आयोग से, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन विभाग से कि इस पर वो सकारात्मक पहल करें और जल्द से जल्द WAITING LIST जारी करें। ये कहीं से न्यायोचित नहीं है कि उनको मौका ना मिले, जबकि वो बॉर्डर लाइन पर आपके बनाए द्वारा गए कट ऑफ से कुछ अंकों से बाहर हो गए हैं, जबकि उनकी सीटें भी खाली हो गई हैं, रह जाएंगी। तो ज़रूरत है बहुत जल्द से जल्द WAITING LIST जारी किया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।